अपनी तो पाट साला में आप सब का फिर से स्वागत है आज मैं आप सब लोगों के सामने एक नया टॉपिक लेके आ गया हूँ अर्थमैटिक प्रोग्रेशन वैसे तो ये क्लास 10 का क्लास 10 एन्सी आर्टी का चैप्टर नमबर 5 है लेकिन आपको इससे कई सारे इस्तमाल किया जा सकते हैं इसके बहुत सारे यूजेस हैं आपके आम जिंदगी में भी इसका इस्तमाल किया जाता है तो पहले आईए जानते हैं अर्थमैटिक प्रोग्रेशन होता क्या है arithmetic progression वो चीज होती है कोई भी एक स्रेडी स्रेडी मतलब होती है समान दूरी पर कोई एक number की system हुआ और उसके बीच में अगर समान दूरी है तो वो आपका arithmetic progression यानि AP कहलाता है माली जे आप कोई गिंती गिं रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो आप इन दोनों के बीच में किसी भी दो बीच के number के बीच माली जे 11, 12 हो गया तो 12 में 11 minus करेंगे तो 1 आएगा यानि एक से लेके जितनी भी संख्या आप गिनेंगे वो एक आपका AP कहलाएगा क्योंकि इन दोनों के बीच का number हमेशा क्या रहता है? एक रहता है जिसे common difference कहते है अब इसका इस्तमाल कैसे होता है बच्चों जैसे माली जे लिखा है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यहां से 100 number तक लिखा है तो आपको अगर कोई पोल दे कि भाईया 1 से 100 तक को जोड़ कर बताएगे कितने अंक होते हैं तो आप किस formula से निकाल पाएगे कि यह जो AP आपको दी है तो वो कितना number आएगा तो वो भी हम formula के रूप में बताएगे पहले आपको starting से बताते है AP किसके base पर आती है तो AP का स्तमाल यही होता है कोई अगर स्रेड़ी दी हो और उनके बीच में common difference constant हो यानि equal हो तो आप आसानी से उन सभी स्रेड़ी उस स्रेड़ी के सभी अंकों का जोड़ एक formula में निकाल सकते हैं आपको ऐसे जोड़ना पड़ेगा एक प्लस दो तीन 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 छह चार दस ऐसे जोड़ना पड़ेगा तो ऐसे जोड़ने में तो आपको time लगेगा और mistake भी हो सकती है तो इसलिए आसान तरीका आपको formula के थुरू थुरू बता देंगे उससे पहले आपको ये भी बता चल दे आएगा कि कौन सा टरूम क्या होता आइए चलिए सीखते हैं इसको आप intro video समझ सकते हैं जिससे आप arithmetic progression के सारे questions को easily solve कर सकते हैं तो आईए चलते बच्चों तो arithmetic progression पहले क्या होता है वही जानते हैं हमने बताया आप लोगों को कोई भी एक स्रेडी जो की number से लगी हो तो उसको पहले तो ये जानो कि वो arithmetic progression में है या नहीं है जैसे आपके घर की सीड़ी होती है या जो लकडी की सीड़ी पहले बनती थी ये लकडी की सीड़ी पहले बनती थी तो आपने देखा होगा जो इसमें गोडे लगे हुए इनके बीच की दूरी क्या होती थी हमें साब इक्वल होती थी तो आप सीड़ी को भी arithmetic progression ये समांतर स्रेड़ी कह सकते है समांतर स्रेड़ी इसको हिंदी में बोलते है बच्चो इसके थोड़ी से meaning आपको बता देते हैं कि समांतर स्रेड़ी क्या होती है जैसे कि अभी हमने आपको बताया कि स्रेणी ये हो गई जो numbers की आपको एक sequence दिया होगा जिसमें आपको numbers इ numbers लिखे होगे समांतर क्या होता है समान अंतर हिंदी बहुत अच्छी भासा होती है जिसको just qualify कर देता है यानि justify करता है अगर दो number के बीच में जो स्रेणी है या जो हमारे पर progression sequences का number है अगर उनके बीच में समान दूरी है तो हमारा वो arithmetic progression यानि समान तर स्रेणी है ऐसे कहीं हम add निकाल पाएंगे अगर arithmetic progression नहीं है तो sum of number हम उसका बिल्कुल भी निकाल नहीं सकते हैं ठीक है तो उसको check करने के लिए आपको क्या क्या तरीके होते हैं गोई बताते तो कोई number लिखा है तो उसका जो first term होता है पहला number उसको हम A मानते हैं क्या मानते हैं A math इसलिए easy होती है क्योंकि उसको formula based में सरल करके रख दिया जाता है उस formula में चीजे पूड करिए और अपना बड़ा वाला answer लेके घर जाहिए है की नहीं तो पहला term जो होता है उसको A मानते हैं ठीक सिर्ष में दो ही चीज़ सबसे important है और in sreddy के बीच में जो common difference है यानि जो बीच का difference है वो D कहलाता है जिसको हम पूरी तरह से common difference बोलते हैं क्या बोलते हैं common difference तो ये common difference हमारा कहलाता है D तो D is equal to हमारा आता है common difference तो देखे हम कैसे निकालेंगे मा लीजे ये जितने भी terms हैं ये A हो गया तो ये A2 हो जाएगा ये A3 हो जाएगा ये A4 हो जाएगा ये A5 होगा ये A6 होगा तो ये हमारे terms कहलाते हैं आप कोई भी terms भी निकाल सकते हैं आप अभी easily सीख जाएंगे कि कोई भी हम terms कैसे निकालते हैं तो d is good क्या होता है? common difference होता है common difference देखो 3 में 2 घटाएंगे तो भी आएगा माल लिजे हम a3 minus a2 कर दें तो क्या आएगा? a3 क्या है हमारा 3 और a2 क्या है हमारा 2 तो इनको घटाएंगे तो 3 minus 2 कि ये क्या है? 1 अब 1 तो difference माल लिजे 1 आगे हमें 3-4 को चेक करना पड़ेगा कि क्या 3-4 चीजों में अगर equally differences उतना ही आ रहा होगा तभी वो arithmetic progression का भाग होगा पता लाग कहीं 1 आ रहा है 2 को घटाएं कहीं 4 आ जाएं कहीं 3 तो वो arithmetic progression का भाग पिल्कुल नहीं होगा तो चलिए दूसरा चेक कर लेते हैं अब माल लिजे हम a5-a4 कर लेते हैं 5 की जगा है 5 और 4 की जगा है 4 तो 5 और 4 को घटाएं यहां भी common difference हमारा equally आ रहा है एक और चेक करने के लिए हम कर लेते हैं माल लिजे हम a3 sorry a4-a3 कर लेते हैं चलिए कर लेते हैं तो a4 की जगा 4 है और a3 की जगा 3 है तो हमने इसको भी घटाएं तो हमने देखा कि हमारा common difference equal आ रहा है यानि जो हमने स्रेडी लिखी है यानि progression लिखा है यह arithmetic progression का ही एक भाग है अब हम easily find कर सकते हैं कि इसका sum बगरा क्या होता है उससे पहले एक चीज और समझो तो आपको a पता चल गया terms क्या होती है और d पता चल गया कि उनके बीच में common difference क्या होता है इससे आप यह पता कर सकते हैं कि कोई arithmetic progression है कि नहीं माल लीजेश में हमें पाचमा terms नहीं पता है क्या? 5th term नहीं पता है कि 5th term क्या होगा कभी कोई स्रेडी दी रहती है और आपसे पूछ लेगा कि 5th term क्या होता है तो इस formula में आपको यह दोनों चीज बड़ी help करेंगे A और D तो D आपको पता हो गया है कि 1 है और A आपको पहला term पता है तो आप 5th term निकालने का formula होता है A प्लस 4D जो ही नंबर होगा उसमें D एक कम कर देंगे क्या कर देंगे? जैसे A5 निकालना है तो 4D A6 निकालना होगा तो 5D A7 निकालना होगा तो 6D समझ मा रहा है? कोई बिटम 7 में नंबर का term 8 में 9 में 99 किसी नंबर का अगर हमें term निकालना है तो हम जो नंबर का term लिखेंगे और D उसमें से एक कर देंगे ठीक? अब देखें A हमारा क्या दिया हुआ है बच्चा A बराबर दिया है 1 तो हम 1 रख लिए कोई दिक्कत 4 को हम जानते है 4 ही होता है और D की value क्या दिया हमको एक ही दिया है तो इन दोनों की बीच में sign multiply का होता है जो दिखता ने 1 लिख लिए तो अब देखें कोई भी एक terms निकाल सकते है example के तोर पर इसमें एक महत पूर जो दो formula है जिसमें से आप number of terms निकाल सकते हैं वो formula है आपका A N बराबर A plus N minus 1 into D यह आपका एक formula main वाला है जिससे आप terms निकाल सकते हैं और sum of number terms जो अभी हम आपको बताने वाले जो सबसे important है यानि स्रेडी में जितने भी number है पहले वो पता होना चाहिए तो माल लीजेए हमने जो स्रेडी लिखी है वो क्या लिखी है एक से सौ तक तो कितने terms हो गए सौ तो number of terms को N बोलते हैं क्या बोलते हैं तो उसका formula होता है S N बराबर N by 2 2 A plus N minus 1 into D इस formula में हम value put करेंगे तो एक से सव हो दो बाली कोई terms हो कोई समानतर स्रेडी हो तो उसमें कितने term है term मतलब होता है एक, दो, तीन हम यहां से सव तक लिखें तो number of terms कितने होगे सव तो माल लीजे D बराबर हमारी value भी A कही है हमने find की है कि common difference कितना है 1 अब इसमें हम value रख देंगे तो एक से सव तक की संख्याओं को अगर हम जोडें तो कितना उत्तार आएगा आपको तुरंथ पता चल जाता है आईए solve करते हैं तो इसमें value put कर देते हैं N की जगे लिखना है 100 क्योंकि 100 term है मारे पास upon क्या है 2 तो 2 लिख लिजे इसको bracket को लिखिए 2 A की value हमारे पास है 1 तो 1 plus है तो plus लगा दीजे N की value है 100 तो 100 minus है तो 1 और D की value 1 है तो 1 लिख लिजे कोई दिक्कत हमने आपको जो value थी आप value अगर यह सब ना दी हो A1 तो 3D से आप निकाल सकते हैं आपके पास अगर sequences है तो पहला term A होगा और किसी भी दो बीच के differences को हम D कहते हैं तो जो भी दो number को difference कर लेंगे वह हमारा D कहलाएगा और जो इतने भी numbers होगे वो number of terms कहलाएगा बस value पूट कर दीजे देखते हैं कितना answer आता है तो S N बराबर 2 से 500 को काटे कितना आएगा 50 easily आप देख पा रहे हैं 50 आगया है फिर इदर देखे 2 अंजा 2 2 का multiply 1 से करेंगे तो 2 ही आएगा plus लगाएगे 100 में 1 minus कर देंगे 99 आता है 99 और 99 का 1 से multiply करेंगे तो 99 ही आएगा इसमें कोई सखी नहीं है उसके बाद क्या करेंगे 50 लिख लेंगे और 2 है और 99 में आड करेंगे तो कितना आएगा 100 99 में 2 आड कर 101 अब 101 में 50 का गुडा कर लीजे तो बड़ा असान है अगर आप गुडा करना तरीका जानते है तो 50 कमा लीजे गुडा करना है तो 1 0 है तो इसको बढ़ा दीजे 5 का इस सभी में गुडा कर दीजे 5 एक कम 5 5 0 0 5 एक कम 5 यानि 5,050 आएगा 1 से 100 तकी संख्याओं का जोड यह होता है हमारा अर्थमाटिक प्रोग्रेशन के अंतर उत्तर तो इतना ही है आपके 5 चैप्टर में अर्थमाटिक प्रोग्रेशन का अब आपको मैं एक्जामपल के तौर पे देता हूँ 1 से 10 तक कितना 1 से 10 तक कि स्रेड़ी है माली जे 10 तक आपको उसका SN निकाल के दिखाना है हमको फिर उसके बाद हमें कर्यों समझाते हैं वो ये एक्जामपल है बच्चों कि हमारे पास वो सिंपल वाली अर्थमाटिक प्रोग्रेशन के हमने एक्जामपल दी थी अब हमारे पास एक दूसरी एपी आ गई है दूसरा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का स्रीक्ट्वेंसेस आया है तो आपको इसमें से भी सॉल करके दिखाना है कितने टम्स वान टू थी फो फाइफ सिक सेवन एट नाइन टेन टेन टम्स इसमें भी है और अगर आपको पता ही होगा कौन सा टम्स निकालन कर दिए इन दोनों के बीच में कितना आएगा थी आएगा फिर यहां घटा लेते हैं दो के बीच में तो हम 21-18 कर लेते हैं तो भी यहां थी आ रहा है यानि हमारा कॉमन डिफ्रेंस क्या गया थी तो डी जबडू क्या गया थी अब हमें डी भी पता चल गया और ए थी सब्सक्राइब को तीन से लेकर तीस तक में इन नम्बरों को संक्या होगा तो आप इसली निकाल सकते वही फॉर्मूला एसन बराबर एन वाई टू ब्रैकेट में टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी मैं एक और एक्जांपल बस दे रहा हूं बागी प्रोसेस वही है क कि पतालाग सर जी एक से सव तक बताय रहें यह मत बहुत एक का नमबर आई गया है चूतिया बना दीन सर जी पांच-पांच कभी आ सकता है पचीस-पचीस की भी आ सकता है यह तो सिंपल समझाने के लिए इंट्रो मैंने आप लोगों को दिया है और एक चीज और एक चीज इसका अंत है जिस तरेडी में नमबर आफ्टम्स का अंत हो जैसे दस ताओ एक हजार एक लाक टम का अंत हो तो वह फाइनाई होते हैं जिसमें गिना जाय टम्स अम माली यह टम्स ऐसे बढ़ता जाएगा तो तीन-तीन कितना अड करते जाएंगे नैचुरल नंबर है तो अगर यह अनंत तक जाए इन्फानिटी तक तो इसे हम इन्फाइनाइट अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहेंगे तो इसका एड निकालना बड़ा कठीन हो जाता है कि इसका कैसे आड निकाल पाएंगे जिसमें इन्फाइनाइट टम्स है तो नंबर आफ टम ही नहीं पता चलेगा तो we cannot find out the real numbers and real sum ठीक है इसी algorithm के थूपर आपका sigma x काम करता है computer में sigma x कर दीजे पूरे number को set करके तो आपको खट से easy उतर बता देता है तो इन्फाइनाइट है जिसमें अनंत टम्स हो तो उसे infinite finite जिसमें टम्स आपकी गिंती से हो वही finite तो आईए इसमें वैलू put कर लेते हैं तो दस टम्स है तो दस बटे दो और टू इन्टू टू एक की वैलू क्या है बच्चों 3 प्लस एन की वैलू कितनी होती है एन की वैलू हमें पता है 10 है 10 माइनस 1 और D की वैलू हमने निकाल लिया है 3 अब इसको सॉल कर देते हैं 2 5 जा 10 5 आ गया 2 3 जा 6 प्लस 10 में एक गया 9 9 का 3 में गुड़ा करेंगे 9 3 27 ठीक है तो 5 और इसे यह ब्रेकेट लगाए च्छा 27 कितना होता है 27 23 33 अब 33 का गुड़ा 5 से कर लिजे एंसर आ जाएगा आपका तो पांस त्याही 15 पांस त लगते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें